Hey guys, welcome to my channel Kabir's garden. आज हम बात करेंगे celosia plant के बारे में। फ्रेंड्स, इस प्लांट के जो फ्लावर होते हैं वो दिखने में एकदम मुर्गी के बाल के जैसे होते हैं, इसलिए हम इन्हें cock'scomb plant के नाम से भी जानते हैं। और ये जो प्लांट है ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर और अट्रैक्टिव लगता है। इसके बहुत ज़्यादा कलर के फ्लावर आते हैं और ये कई दिनों तक खिले रहते हैं। और ये एक एनुअल प्लांट होता है। जो इसके फ्लावर है इसी के अंदर इसके सीड्स होते हैं। हम इन्हें कलेक्ट करके हर साल दोबारा से लगाएंगे, क्योंकि जब ये प्लांट मैच्योर होता जाता है तो जो इसकी स्टेम है वो गलने लग जाती है और ये प्लांट ख़राब हो जाता है, इसलिए हम इसके सीड से इन्हें दोबारा ग्रो करेंगे। फ्रेंड्स, हम इसे अपने घर की बालकोनी या छत पर ग्रो कर सकते हैं जहाँ पर अच्छे से धूप आती हो। अगर हमने इसे सीड से लगाया है तो इसके 50 से 60 दिन बाद ही इसमें फ्लावर आना स्टार्ट हो जाएंगे। मैक्सिको में इस प्लांट को वेलवेट फ्लावर भी कहा जाता है। अब हम बात करेंगे इसे बीज से कैसे लगाएं। अप्रैल से मई का महीना इस प्लांट के लिए सबसे बेस्ट होता है, तब हम इसे सीड से अच्छे से लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स, जब हम इसे सीड से लगाते हैं उसके 4 से 5 दिन बाद ही इसमें नया प्लांट आना स्टार्ट हो जाता है। तब हम इसे या तो फ्लावर बेड में लगा देंगे या फिर किसी पॉट में लगा देंगे। अगर हम इसे ज़मीन में लगा रहे हैं तो हम इन्हें थोड़े-थोड़े दूर लगाएंगे, जिससे कि इसमें बहुत ही अच्छे से फ्लावर आ सके। फ्रेंड्स, हमें इस प्लांट के लिए भुरभुरी और पोरस मिट्टी का यूज़ करना है। जब भी हम इस प्लांट को लगाते हैं तब हम इसमें काउडंग और वर्मी कंपोस्ट भी डाल देंगे। उससे जो इस प्लांट की लीव्स है वो बहुत ही ज़्यादा बुशी हो जाएगी। और हमें इस प्लांट की मिट्टी को सूखा नहीं रखना है, क्योंकि ड्राई कंडीशन में इस प्लांट के ज़्यादा फ्लावर नहीं आते हैं, ये बहुत ही कम फ्लावरिंग करेगा। इसलिए हम 3 से 4 दिन में इसकी मिट्टी के ऊपर पानी का हल्का स्प्रे कर देंगे, उससे इसकी मिट्टी में नमी बनी रहेगी और ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करता रहेगा। फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है ये चौलाई के प्लांट से मिलता जुलता है और चौलाई का प्लांट सबसे ज़्यादा राजस्थान में ही पाया जाता है। वो प्लांट बालू मिट्टी में ग्रो किया जाता है। फ्रेंड्स, हम भी इस प्लांट को बालू मिट्टी में वर्मी कंपोस्ट और काउडंग मिलाकर उसमें ग्रो कर सकते हैं। ये इसके लिए सबसे बेस्ट है। इस प्लांट की सनलाइट की बात करें तो फ्रेंड्स, हमें इस प्लांट को कम से कम 4 से 5 घंटे की डायरेक्ट सनलाइट में रखना चाहिए। अगर हम इसे डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखते हैं तो इस प्लांट के बहुत ही कम फ्लावर आते हैं और ये प्लांट बहुत ही लेजी हो जाता है। फ्रेंड्स देखिए, मैंने नीचे इसमें खाली एक ही क्रिप्टांथस का मदर प्लांट लगाया था, उसके नीचे बहुत ही सारे बेबी प्लांट आ चुके हैं और मेरा पूरा पॉट क्रिप्टांथस से भर चुका है। और देखिए, बहुत ही प्यारा लग रहा है, बहुत ही प्रीटी लग रहा है। इस प्लांट में हरियाली बनाए रखने के लिए हम इसे अच्छे से पानी देंगे। जब भी हम इसमें दोबारा पानी देंगे तो हम इसकी मिट्टी के ऊपर की लेयर को चेक कर लेंगे कि इसकी मिट्टी सूखी है या गीली। गर्मियों में हम इस प्लांट में दिन में 2 बार पानी देंगे और रोज़ हल्का पानी का स्प्रे भी करेंगे, जिससे इसकी मिट्टी में हल्की नमी बनी रहे।
वैसे तो इस प्लांट को ज़्यादा फर्टिलाइज़र नहीं चाहिए होता है, लेकिन फिर भी अगर हम इसे पोट में ग्रो करते हैं तो हम इसे 15 से 20 दिन में लिक्विड फर्टिलाइज़र देंगे। हम इसे फर्टिलाइज़र के रूप में वर्मी कंपोस्ट और सबसे पुराना जो कावडंग होता है वो हम इसे देंगे। फ्रेंड्स, बारिश के मौसम में इस प्लांट पर फंगस का अटैक हो जाता है। उससे बचाने के लिए हम 15 से 20 दिन में नीम ऑयल को गर्म पानी में मिक्स कर कर उसका स्प्रे इस पर करेंगे। उससे इस पर कोई भी फंगस अटैक नहीं होएगा। फ्रेंड्स, ये एक इजी ग्रोइंग प्लांट है। कभी कभार ये प्लांट हमारे गार्डन में अपने आप ही ग्रो हो जाता है। जब ये अपने आप ग्रो हो जाता है तो हमें इसके सीड कलेक्ट कर लेने चाहिए। उससे नेक्स्ट सीज़न में हम इसके हज़ारों प्लांट पा सकते हैं। अगर हमें इस प्लांट को डेकोरेशन के लिए यूज़ करना है तो हम इसकी स्टेम को इसके फ्लावर के साथ कट कर लेंगे और किसी फ्लावर वेस या बोतल में पानी डालकर उसे उसमें लगा देंगे। फिर एक हफ्ते तक ये प्लांट उसमें बना रहेगा। उससे हमारे घर की डेकोरेशन हो जाएगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.